N T A U G C NET यानी Nimi G net.
Download it on Google Play Store.
Hello नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत हमारे YouTube channel Nimi G net पर। दोस्तों आज हम Data Interpretation के अंदर बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में बात करने वाले हैं, जैसे कि एडिशन हो गया, एवरेज हो गया, परसेंटेज होगी, रेशो होगी, इन चारों का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है डेटा के अंदर। दोस्तों ये सभी हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसी के बेस पे हमारा क्वेश्चन निकलता है। देखिए वैसे जब हम Data Interpretation का क्वेश्चन करते हैं तो उसमें काफ़ी टाइम लग जाता है, तो इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि किस तरह से हम कम से कम समय में अच्छे से अच्छा क्वेश्चन कर सकें। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों NTA UGC NET exam को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल पेड कोर्स लॉन्च किया है, complete study course for paper first. इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है? नंबर एक पे दोस्तों आपको all 10 unit study notes मिलेंगे हिंदी इंग्लिश में। नंबर दो पे दोस्तों आपको ऑल 10 यूनिट की एड फ्री वीडियोस मिलेंगी। नंबर तीन पे दोस्तों आपको सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको 2012 से लेकर 2020 तक जो भी हमारे क्वेश्चन आए हैं वो यूनिट वाइज किए हुए मिलेंगे। जैसे कि हमारे रिसर्च के क्वेश्चन आज तक जो आज के वो अलग है, आईसीटी के अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है, सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर पांच पे दोस्तों जो सबसे यूनिक चीज आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, हमने यूनिट में से सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी अलग किए हुए हैं। जैसे कि रिसर्च में हम बात करें type of research, type of hypothesis, type of sampling, इस तरह से हम बात करें टीचिंग में type of teaching method, model of teaching, इस तरह से सभी यूनिट के सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर छह पे दोस्तों आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चंस के बारे में बताया जाएगा, इनके नोट्स दिए जाएंगे, इनकी वीडियोस आपको मिलेगी, प्लस में आपको लाइव मॉक टेस्ट भी मिलेगा इनका। दौरान आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप 500 से लेकर 1000 रुपए में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और समय समय पे ऑफर चेंज होता रहता है, तो आप नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।
सबसे पहले हम बात करते हैं एडिशन की। देखिए डेटा के अंदर एडिशन हम किस तरह से करते हैं, जो डेटा जो संख्या हमें दी हुई है उसको किस तरह से हम जोड़ते हैं। देखिए जोड़ने का एक तो जो तरीका है हमारा जो चलता हुआ आ रहा है ट्रेडिशनल मेथड, इन सभी को 512 को जोड़ा, फिर 1709 को जोड़ा, उस तरीके से हम जोड़ते हुए जाते हैं। लेकिन एक और जो तरीका है उस तरीके से हम किस तरह से जल्दी से जल्दी जोड़ सकते हैं वो हम देखेंगे। देखिए दोस्तों जो दूसरा तरीका है वो राउंड फिगर का तरीका है। राउंड फिगर के अंदर क्या होता है दोस्तों, हमारे हमें जो वैल्यू दी हुई है उसके आसपास की वैल्यू लेते हैं जो हमें स्टेबल कर सके। अब देखिए 512 है, 512 को हम लिख सकते हैं दोस्तों 501 टाइम के लिए हम इसे लिख देते हैं। उसके बाद में है 1709, इसको हम लिख देते हैं 1700 यहाँ पे लिख देते हैं। उसके बाद में है 3825, तो इसको हम लिख देते हैं दोस्तों 3800 लिख देते हैं। उसके बाद में दोस्तों 2195, तो इसको हम 2200 लिख देते हैं दोस्तों, ताकि आसानी से क्वेश्चन कर सकें। उसके बाद में जैसे हमारे पास 1305, तो इसको लिख देते हैं दोस्तों हम 1300 लिख देते हैं। अब देखिए इनको हम प्लस करने की कोशिश करते हैं। ये देखिए 2200 प्लस में 1300 है, ये कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा हमारे पास 3500 यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद में जैसे सत्रह सौ और पाँच सौ है, ये कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा हमारे पास बाईस सौ यहाँ पे हो जाएगा। और अब क्या रह गया हमारे पास, एक बाईस सौ रह गया, अड़तीस सौ रह गया और पैंतीस सौ रह गया। अब देखिए बाईस सौ और अड़तीस सौ को जब हम प्लस करेंगे तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दो ज़ीरो की दो ज़ीरो और और दो और आठ कितना हो गया ज़ीरो, अस्सी एक, दो और एक तीन और तीन एक छः, यानी कि छः हज़ार हो जाएगा। बाईस सौ प्लस में अड़तीस सौ कितना हो जाएगा, छः हज़ार। छः हज़ार प्लस में पैंतीस सौ ये कितना होगा दोस्तों, ये हो जाएगा हमारे पास पचानवे सौ हो जाएगा यहाँ पे। अब देखिए जो हमारा आंसर है, जो ऑप्शन दिए हुए उनमें देखते हैं कहाँ पे भी मैच करता है। अब ये देखिए ये बारह बारह सौ छियासठ है, ये तो बहुत कम है। फिर आठ हज़ार सात सौ पच्चीस है, ये भी नहीं मैच कर रहा, ये भी नहीं कर रहा। ऑप्शन नंबर ए है छियानवे सौ छत्तीस है, ये इसके पास जा रहा है, तो इसका जो आंसर है वो क्या होगा दोस्तों, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और डीआई के अंदर क्या होता है दोस्तों, ज़्यादातर हम बिल्कुल एक्यूरेट आंसर नहीं निकालते, इसके अंदर हम अप्रोक्सीमेट लेके चलते हैं, इसके आसपास वैल्यू लेके चलते हैं। संभावनाओं पे ज़्यादातर डीआई के क्वेश्चन किए जाते हैं, तभी हम जल्दी से जल्दी क्वेश्चन निकाल सकते हैं। अगर हम डीआई के अंदर बिल्कुल एक्यूरेट क्वेश्चन निकालने की कोशिश करें तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। और आगे की जो वीडियो है दोस्तों उसमें मैं और भी ट्रिक बताऊंगा, जैसे परसेंटेज और रेशो को लेकर। तो चलिए दोस्तों अब हम आगे क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं हम एवरेज की। देखिए डीआई के अंदर बहुत ज़्यादा एवरेज निकालनी पड़ती है हमें, तो इसके बारे में पता होना ज़रूरी है। देखिए एवरेज हम एक तो जो हमारा ट्रेडिशनल मेथड है, यानी कि एक सौ पचासी को जोड़ना, फिर दो सौ पच्चीस को जोड़ना, इन सभी को एक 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 करके जोड़ना, तो उसमें क्या है कि ज़्यादा टाइम लग सकता है। लेकिन उसको छोड़ के हम किस तरह से जल्दी से जल्दी इस क्वेश्चन को निकाल सकते हैं वो हम देखेंगे। और देखिए यहाँ पे हमने एक क्वेश्चन दिया हुआ है कि राहुल ने दस दिनों में निम्न रुपए कमाए, ये दस दिनों में रुपए कमाए हैं राहुल ने। तो इसमें ये देखना कि एवरेज उसने एक दिन में कितने रुपए कमाए वो हमें देखना है। देखिए इस क्वेश्चन को हम जल्दी से जल्दी कैसे करेंगे ये देखते हैं। देखिए इसके अंदर जो यूज़ करेंगे हम, एक तो जो पिछला जो हमने क्वेश्चन किया था राउंड फिगर का, उस तरह से ही उसको करने की कोशिश करेंगे। इसमें थोड़ा सा अलग है, वो देखते हैं क्या है। इसमें देखिए यहाँ पे आप एक सौ पचासी है, दो सौ पच्चीस है, एक सौ पचानवे है, दो सौ दस है, दो सौ सात है, तो यहाँ पे एक इन सभी के कॉमन की एक डिजिट ले लेंगे। कॉमन की डिजिट जैसे कि हम मान के चलते हैं दो सौ, दो सौ इनके बीच की संख्या है दोनों। ये देखिए एक सौ पचासी हो गया, दो सौ पाँच हो गया, दो सौ पंद्रह हो गया, इनके बीच की एक संख्या ले लेते हैं दो सौ, दो सौ यहाँ पे हमने ले लिया। ठीक है, एक चीज़ हमने मान ली दो सौ मान ली। अब देखिए देखते हैं कि इन सभी में दो सौ, ये जो एक सौ पचासी है दो सौ से कम है या ज़्यादा है, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे।
ये हो गया पंद्रह, माइनस पंद्रह में। फिर दो सौ पच्चीस है, ये प्लस के पच्चीस है, और फिर एक सौ पचानवे है, ये माइनस के पाँच है। इस तरीके से सभी के सभी हम लिख लेंगे। जैसे दो सौ दस है, ये दस ज़्यादा है दो सौ से, ये सभी हमने यहाँ पे लिख लिए। फिर क्या करेंगे कि जो कट रहा है उनको काट देंगे। देखिए जैसे जैसे कि ये है माइनस के पंद्रह और ये है प्लस के पंद्रह, ये कट हो गया। ये देखिए माइनस के दस, ये दस है, ये कट हो गया। अब उसके बाद में देखिए जैसे ये माइनस के पाँच है, ये प्लस के पाँच है, ये कट हो गया हमारा। और ये देखिए ये माइनस के दो है और ये प्लस के सात है, तो ये कितना रह जाएगा, माइन प्लस के पाँच रह जाएगा। और अब हमारे पास क्या रह गया, प्लस के पच्चीस और प्लस के पाँच, ये कितना रह गया, तीस हमारे पास रह गया। और आगे क्या करेंगे, ये देखिए एक दो तीन चार यानी कि दस है, तो दस गुना में दो सौ हम कर देंगे। दस गुना में दो सौ कर दिया तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास, दो हज़ार यहाँ पे आ जाएगा, दो हज़ार। और प्लस में ये जो तीस था तो कितना आ जाएगा, दो हज़ार तीस, इसका जोड़ जो है वो आ जाएगा। ये देखिए ये जोड़ ए में दिया हुआ है, दो हज़ार तीस यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा। अब एवरेज निकालने तो एवरेज के लिए क्या करेंगे, दो हज़ार तीस को जब हम दस से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ तीन पॉइंट जीरो, यानी कि दो सौ तीन रुपये वो डेली के कमाएगा। ये यहाँ से हम इस तरह से एवरेज निकाल सकते हैं। तो दोस्तों एक ये भी तरीका है जल्द से जल्द क्वेश्चन निकालने का। और कई दोस्त तो ये सोचते कि नहीं हमें तो जो हमारा ट्रेडिशनल मेथड है वही यूज़ करना है, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे उस तरह से आप कर सकते हैं। ये हमने आपको एक तरीका बताया है। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों अगर आपको UGC NET paper second सभी सब्जेक्ट के 2012 से लेके 2023 तक क्वेश्चन पेपर चाहिए विद ऑफिशियल आंसर की और आंसर टिक, तो आप हमारी वेबसाइट Nimi G net ज़रूर विजिट करना। यहाँ पे आपको सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर के साथ साथ स्टडी नोट्स भी मिलने वाले हैं। अगर आपको स्टडी नोट्स भी चाहिए प्लस में लाइव मॉक टेस्ट भी लेने हैं तो हमारी वेबसाइट Nimi G net ज़रूर विजिट करना। Thank you दोस्तों।
अब परसेंटेज की बात आती है दोस्तों, परसेंटेज हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं डीआई के अंदर, और परसेंटेज काफ़ी तरह की होती है तो उनके बारे में हम समझते हैं। देखिए परसेंटेज कई चीज़ें तो ऐसी होती है जो बिल्कुल आसान होती है, उनका हमें ऑलरेडी पता होता है, तो ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, बेसिक चीज़ें। देखिए जैसे एक बटे दो होता है, एक बटे दो कितने कितने के इक्वल होता है, ये होता है पचास परसेंट के बराबर होता है। इसी तरीके से जैसे एक बटे चार होता है, एक बटे चार किसके इक्वल टू होता है दोस्तों, पच्चीस परसेंट के बराबर होता है। ये शायद आप सभी लोगों को पता होगा एक बटे चार पच्चीस परसेंट के इक्वल कैसे होता है।
देखिए मैं बता देता हूँ, एक बटे, देखिए एक बटे चार गुना में सौ करेंगे। परसेंटेज निकालने के लिए क्या करते हैं, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करते हैं। चार को जब इससे कट करेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस परसेंट आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने एक से लेके बीस तक यहाँ पे ये दिए हुए हैं। एक बटे दो कितना होगा, पचास परसेंट होगा, एक बटे तीन तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंट होगा। तो यहाँ पे हमने ये सभी दिए हुए हैं। अगर आप चाहे तो इनको याद कर सकते हैं। कई बार ऐसे आ जाता है हमारे एग्ज़ाम के अंदर जो आंसर आता है एक बटे आठ आता है, और एक बटे आठ को जब हम निकालते हैं गुना में हंड्रेड करके निकालते तो उसमें क्या है कि टाइम लगता है। लेकिन अगर हमें याद हो, यहाँ से हम याद कर ले तो क्विक आंसर दे सकते हैं जल्दी से जल्दी। एक बटे आठ होता है दोस्तों बारह पॉइंट पाँच परसेंट होता है। यहाँ से आप इनको याद कर सकते हैं। देखिए एक तरीका ये है हमारा। और अब हम बात करते हैं कि आगे परसेंटेज के अंदर और किस तरह से हमें परसेंटेज निकालनी होती है। एक क्वेश्चन ये दिया हुआ होता है जैसे कि ए का बी परसेंट कितना होगा, प्रतिशत की मात्रा हमें निकालनी होती है। जैसे कि 500 का 15% कितना होगा, इस तरह से हमें क्वेश्चन में देखने को मिलता है। तो इस दौरान हम कैसे निकालेंगे, जो हमारी जो हमारी कुल रकम जो होती है, डिजिट जो होती है, और प्लस में जो हमारा परसेंटेज निकालनी होती है उसको मल्टीप्लाई करते हैं। ये देखिए, अब देखिए 500 का 15% कैसे निकालेंगे हम। 500 हमने लिख लिया, गुना में हमने 15 लिख लिया और बटे में 100 लिखेंगे। अब देखिए दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट गई, पंद्रह पंचे पिचहत्तर, सेवेंटी फाइव यहाँ पे इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरह से हम इस हम इसकी परसेंटेज निकाल सकते हैं, परसेंटेज की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो ये बेसिक चीज़ें दोस्तों, बिल्कुल बेसिक चीज़ें होती है जो हमें पता होना ज़रूरी है। दोस्तों परसेंटेज निकालने का एक तरीका और भी है। देखिए इसके अंदर क्या होता है, जैसे 500 है, 500 का एक परसेंट हम सभी को पता है, इसका क्या होगा, एक परसेंट कितना होगा, 5 हो जाएगा, और 10% कितना होगा, वो होगा 50 हो जाएगा। अब देखिए 10% हमारा 50 है तो 5% कितना होगा, 50 का हाफ कर देंगे कितना हो जाएगा, 25 हो जाएगा। अब हमें निकालना कितना है, 15% हमें निकालना है। तो 15% कितना होगा दोस्तों, 10% प्लस में 5%, इन दोनों को हम प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा, 75 यहाँ से हमारे पास आ जाएगा। तो यहाँ से हम आप ये तरीका भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर हमने जो पहले जो तरीका बताया वो भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपको अच्छा लगे वो आप यूज़ कर सकते हैं। और आगे हम देखते हैं दोस्तों परसेंटेज के अंदर क्या आता है। अब देखिए एक और जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आती है डीआई के अंदर, बहुत बार कॉमन जो चीज़ है वो क्या होता है कि उसके अंदर ये पूछा जाता है कि पिछली बार से अब की बार में कितना कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। इस तरह के क्वेश्चन आपने देखे होंगे। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन है, ये हम पढ़ने की कोशिश करते हैं।
देखिए सन 2005 में विद्युत उत्पादन 500 मेगावाट था। 2005 में कितना था? 500 मेगावाट था। 2009 में 800 मेगावाट हो गया। 2005 से 2009 में विद्युत उत्पादन में हुई वृद्धि प्रतिशत बताइए, यानी कि कितने प्रतिशत जो विद्युत है वो बढ़ी है वो हमें बताना है, कितने परसेंटेज इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हुई है वो हमें बताना है। देखिए इस तरह के क्वेश्चन आपने बहुत देखे होंगे डीआई के अंदर, ये बार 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 यूज होते हैं। तो इसको हम कैसे करेंगे, इसका जो फॉर्मूला होता है दोस्तों, यहाँ पे आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, हिंदी में भी देख सकते हैं। इसमें होता है फाइनल वैल्यू और माइनस में इनिशियल वैल्यू, यानी कि फाइनल वैल्यू यानी कि जो अंतिम वैल्यू आती है, जैसे ये है हमारी आठ सौ रुपये, ये आखिरी की वैल्यू है, और फिर प्रारंभिक मूल्य यानी कि शुरू की जो वैल्यू है ये पाँच सौ रुपये, ये माइनस करेंगे बटे में प्रारंभिक वैल्यू, वो यानी कि शुरू की वैल्यू को डिवाइड करेंगे और फिर मल्टीप्लाई हंड्रेड करेंगे। देखिए इसको मैं यहाँ पे बिल्कुल आसानी से आपको करके दिखा रहा हूँ ये क्वेश्चन हम कैसे करेंगे। अब जैसे कि इसमें दिया इसी के अनुसार चलते थे आपकी, ताकि आपको अच्छे से आसानी से समझ में आ जाए। यहाँ पे हम लिख लेते हैं आठ सौ, आठ सौ माइनस में इनिशियल वैल्यू कितनी है पाँच सौ, डिवाइड बाय कितना है, प्रारंभिक वैल्यू कितनी है दोस्तों हमारे पास पाँच सौ, और मल्टीप्लाई बाय कितना है हंड्रेड। ठीक है, ये फॉर्मूला आपने यहाँ पे देख लिया। अब देखते हैं इसको सोल्व करने की कोशिश करते हैं। एक मिनट में इरेज कर देता हूँ यहाँ पे ये। अब देखिए इसके अंदर क्या होगा, 800 में से जब हम 500 माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 300 आ जाएगा। 300 बटे में 500 मल्टीप्लाई बाई 100। अब देखिए दो जीरो से हमारी दो जीरो कट गई। अब 5 से जब हम 300 को कट करेंगे तो कितना आ जाएगा, 60 यहाँ पे आ जाएगा। तो जो 60 आंसर है वो कितना किसमें दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से कह सकते हैं कि 60% इलेक्ट्रिसिटी हमारी बढ़ी है। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से इस तरह के क्वेश्चन कर सकते हैं और इस तरह के जो क्वेश्चन है वो बहुत बार आगे आएंगे और आगे जो हम क्वेश्चन करेंगे उनके अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कि ये क्वेश्चन किस तरह से है और किस तरह से हमें सॉल्व करना है। और उसके बाद है दोस्तों हमारे पास रेशो। अब रेशो की बात आती है, अनुपात की बात आती है। देखिए अनुपात के अंदर क्या होता है कि दो हमें संख्याएं दी हुई होती है, वो डिवाइड जब हम, हम एक दूसरे को करते हैं तो उसके बाद जो फाइनल जो वैल्यू आती है उसे हम रेशो कहते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे यहाँ पे दिया हुआ है इन्होंने, सुनील एक सप्ताह में नौ सौ रुपये कमाता है और राहुल एक सप्ताह में छः सौ रुपये कमाता है, तो दोनों की कमाई का अनुपात क्या होगा वो हमें बताना है।
अब देखिए इसके लिए हम क्या करते हैं, जो हमें वैल्यू दी हुई है उन दोनों को डिवाइड करते हैं और फिर हम निकालते हैं कि क्या उनका अनुपात है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, 900 डिवाइड बाई 600, इसको जहाँ तक कट हो रहे हैं वहाँ तक हम इसको काटते जाएंगे। दो जीरो से दो जीरो कट गई, तीन दूनी छः और तीन तिया नौ। इसकी जो अब देखिए 3 और 2 को हम आगे नहीं काट सकते, तो इसकी जो वैल्यू क्या आ जाएगी, वो आ जाएगी तीन अनुपात दो की वैल्यू आ जाएगी। तो सुनील और जो राहुल है वो तीन अनुपात दो के अनुपात में कमाई करते हैं। तो इस तरह से हम अनुपात निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे कुछ बेसिक फॉर्मूले, ट्रिक डीआई को करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे हमारे लिए। और अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आई है तो आप एक बार फिर से इस वीडियो को देख सकते हैं। और फिर भी अगर आपको कुछ कन्फ्यूज़न है तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर हमारा ये है, यहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं, हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस।
दोस्तों NTA UGC NET exam को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल पेड कोर्स लॉन्च किया है, complete study course for paper first. इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है। नंबर एक पे दोस्तों आपको all 10 यूनिट स्टडी नोट्स मिलेंगे हिंदी इंग्लिश में। नंबर दो पे दोस्तों आपको ऑल 10 यूनिट की एड फ्री वीडियोस मिलेंगी। नंबर तीन पे दोस्तों आपको सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको 2012 से लेकर 2020 तक जो भी हमारे क्वेश्चन आए हैं वो यूनिट वाइज किए हुए मिलेंगे। जैसे कि हमारे रिसर्च के क्वेश्चन आज तक जो आ चुके हैं वो अलग है, आईसीटी के अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है, सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर पांच पे दोस्तों जो सबसे यूनिक चीज आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, हमने यूनिट में से सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी अलग किए हुए हैं। जैसे कि रिसर्च में हम बात करें type of research, type of hypothesis, type of sampling, इस तरह से हम बात करें टीचिंग में type of teaching method, model of teaching, इस तरह से सभी यूनिट के सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर 6 पे दोस्तों आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चंस के बारे में बताया जाएगा, इनके नोट्स दिए जाएंगे, इनकी वीडियोस आपको मिलेगी, प्लस में आपको लाइव मॉक टेस्ट भी मिलेगा इनका। दौरान आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप 500 से लेकर 1000 रुपए में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और समय समय पे ऑफर चेंज होता रहता है, तो आप नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।